हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम देखेंगे mathematical reasoning. Mathematical reasoning JEE mains के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अच्छी बात यह कि एक छोटा सा टॉपिक है, इसमें थ्योरी भी बहुत कम है और बहुत कम प्रैक्टिस से भी हम एक क्वेश्चन वहाँ पर सॉल्व करके आ सकते हैं। इस तरीके से हम देखेंगे और तो हम ये पाएंगे कि ये जो टॉपिक है ये कितना ज़्यादा वेटेज वाला टॉपिक हो गया। ज़्यादा वेटेज किस सेंस में आएगा तो एक ही क्वेश्चन, लेकिन टू टू थ्री आवर्स की टोटल प्रिपरेशन में हम यहाँ से फोर मार्क ले सकते हैं इस क्वेश्चन के थ्रू। तो Mathematical Reasoning हम स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं, एक एग्जाम्पल हम देखते हैं यहाँ पर। मान लीजिए कि मैं आ, दो स्टेटमेंट को कनेक्ट कर रहा हूं, ठीक है। जैसे पहला स्टेटमेंट है it is raining और सेकंड स्टेटमेंट है school is closed. It is raining, अब मैंने इसको कनेक्ट किया, it is raining and school is closed. इसका नेगेशन क्या आएगा, इसका डिनायल क्या आएगा, आप दो मिनट सोचें, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। It is raining and school is closed. अब आपने अगर सोच लिया होगा तो फिर हम देखते हैं कि जब हम इसको, इसका डिनायल फाइंड करते हैं या नेगेशन फाइंड करते हैं तो एरर हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हो सकता है हमारा लैंग्वेज पर उतना अच्छा कमांड नहीं हो। तो Mathematical Reasoning के थ्रू अगर हम क्वेश्चंस को करेंगे तो कभी गलत नहीं होता। और जो मैंने अभी बोला इस क्वेश्चन का आंसर हम थोड़ी देर बाद देखेंगे। सबसे पहली चीज आती है कि स्टेटमेंट, स्टेटमेंट हम किसको बोलते हैं, ठीक है। तो <clears throat> a sentence is called mathematically acceptable statement if it is either true or false but not both. Statement की बात हम कर रहे हैं। स्टेटमेंट मतलब उसका एक ही आउटपुट हो सकता है, या तो वो ट्रू हो या फिर फॉल्स हो। फॉल्स हो उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे two plus two equal to four, ये स्टेटमेंट है। अगर यहाँ लिखा होता two plus two equal to five तो भी वो एक स्टेटमेंट है, भले वो एक फॉल्स स्टेटमेंट है, ठीक है। Sum of two positive number is positive number, ये एक स्टेटमेंट है। All prime numbers are odd numbers, ये एक स्टेटमेंट है, भले ये फॉल्स है, ठीक है, क्योंकि इवन भी, टू जो है वो इवन प्राइम नंबर होता है। तो अभी हम क्या डिस्कस कर रहे हैं, स्टेटमेंट क्या होता है, इससे कोई मतलब नहीं है वो ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है। तो ये जो एग्जाम्पल्स हैं, New Delhi is in Nepal, तो ये भी एक स्टेटमेंट है, ट्रू फॉल्स से मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये जो है ये सब। लेकिन अब यहाँ पर जैसे ये जो है मैथमेटिकल is a fun, ये जो है स्टेटमेंट नहीं है। Switch switch on the light, ये कोई स्टेटमेंट नहीं है, ठीक है, these are not statement. अब नेगेशन ऑफ स्टेटमेंट, जैसे कि हमने स्टार्ट किया था और बोला था कि आपको दो सेंटेंस दिए थे कनेक्ट करके और उसका नेगेशन फाइंड करो। नेगेशन कैसे हम फाइंड करेंगे वो हम देख रहे हैं। If P is a statement then the negation of P is a statement uh, and is denoted by this sign and read as not P. हम्म, कैसा स्टेटमेंट होता है? इस टाइप का स्टेटमेंट होता है ये। कभी ऐसा भी लिखा है तो भी एक ही बात है, ये साइन है तो भी एक ही बात है, ठीक है। नेगेशन, इसका क्या मीनिंग है? नेगेशन का मतलब अपोजिट नहीं होता है। हम्म, जैसे मान लीजिए x ग्रेटर देन टू, इसका नेगेशन क्या होगा? तो मैक्सिमम बच्चे जो है इसका negation x less than two बताते हैं, जबकि आंसर क्या है? X less than और इक्वल टू टू। नेगेशन का मीनिंग है ऐसा ना हो, ऐसा ना हो तो क्या होगा? या तो x to के इक्वल होगा या फिर x less than to होगा, ठीक है। तो अब इसका क्या मीनिंग है? इसको जैसे नेगेशन ऑफ p जब हम बोल रहे हैं तो इसको हम कैसे रीड कर सकते हैं? X ग्रेटर देन टू, तो नेगेशन ऑफ p क्या है? X is not greater than two, ऐसा भी बोल सकते हैं, या ऐसा बोल सकते हैं it is not case that x is greater than two. और एक और तरीका है, it is false that x is greater than two, ठीक है। नेगेशन को हम तीन तरीके से बता सकते हैं। सपोज ये स्टेटमेंट है p, p statement क्या है? X is greater than two, और नेगेशन p हमें बताना है, तो तीन तरीके से हम इसको बता सकते हैं। पहला, it is false that x is greater than two. दूसरा, it is not the case that x is greater than two, ठीक है। और तीसरा, ये तो हम बता ही सकते हैं x is less than और इक्वल टू टू। अब जैसे कुछ एग्जाम्पल देख रहे हैं, New Delhi is a city. अब इसका नेगेशन जब हम देख रहे हैं तो जैसा भी बताया, it is not the case that New Delhi is a city, ये नेगेशन हुआ। एक और तरीका क्या है, it is false that New Delhi is a city. और third, New Delhi is not a city. इस तरीके से हम बता सकते हैं। बहुत ही छोटा सा टॉपिक है ये। अब आते हैं कंपाउंड स्टेटमेंट। कंपाउंड स्टेटमेंट का मतलब क्या है? दो सिंपल स्टेटमेंट्स को किसी कनेक्टिव के साथ में कनेक्ट करके हम लिखते हैं तो उसको हम बोलते हैं कंपाउंड स्टेटमेंट। जैसे It is raining, school is closed. अब इसको कंबाइन कर दिया, it is raining and school is closed, and से कनेक्ट कर दिया तो कंपाउंड स्टेटमेंट हो गया। कंपाउंड स्टेटमेंट जो है वो यही है, if a statement is a combination of two or more simple statement then it is uh, said to be compound statement or compound propositions. अब जो कनेक्टिव्स हैं, जैसे एंड से कनेक्ट किया था, तो क्या बेसिक जो कनेक्टिव्स हैं वो कौन कौन से हैं, लॉजिकल कनेक्टिव्स। तो यहाँ पर जैसे एंड है तो एंड को हम इस साइन से डिनोट करेंगे और इसका नेचर क्या है, कंजंक्शन है। ऐसे ही यहाँ पर और, और का इस, इस सिंबल से हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे। इफ फिर एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है, then उसको हम इस तरीके से बताएंगे, ये एरो से, ठीक है, दोनों एक ही बात को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जैसे एक statement if school is closed, ठीक है, if it is raining, फिर कोई कनेक्टिव आया, then school is closed, इस तरीके से। If and only if, ये जो है इसको इम्प्लीकेशन बोलते हैं ना, पहले वाले थर्ड वाले को इम्प्लीकेशन, इसको इक्विवेलेंस और बाय कंडीशनल और डबल इम्प्लीकेशन भी बोल सकते हैं। तो इस if and only if का मतलब है पहला स्टेटमेंट ट्रू है और दूसरा भी ट्रू है, पहला स्टेटमेंट ट्रू है तो दूसरा भी ट्रू है। अब converse is also true, if second one is true implies that first one is also true. जबकि इम्प्लीकेशन में क्या होता है, आ, या यूनिडायरेक्शनल है तो पहला स्टेटमेंट ट्रू है तब दूसरा ट्रू है, लेकिन बाय कंडीशनल में दूसरा ट्रू है तो फिर पहला भी ट्रू होगा। For example equilateral triangle is equiangular triangle, ठीक है, is also equiangular triangle, तो converse is also true. Equiangular triangle is equilateral triangle is an equilateral triangle, ठीक है, तो ये हमें ध्यान रखना है। Not, not का हमने पहले ही देख लिया, नॉट का सिंबल ये होता है और ये नेगेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो इससे पहले कि आप इस पर कुछ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें, आपको पहले ये कनेक्टिव्स अच्छे से पता होने चाहिए, उसके बाद ही हम क्वेश्चंस पर आते हैं। अब जो इनकी ट्रुथ टेबल हमें पता होनी चाहिए, एंड की ट्रुथ टेबल, एंड की ट्रुथ टेबल ये है। जैसे मान लीजिए पी, ये बिल्कुल लॉजिक गेट्स की तरह है, सारा जो इसमें इस पे कमांड अगर आपको करना है तो ट्रुथ टेबल आना चाहिए और कुछ पॉइंट्स जो अभी बताने वाले हैं वो, और बस उसके बेसिस पर हम सारे क्वेश्चंस को कर लेते हैं।
तो जैसे ये P एक स्टेटमेंट है और Q दूसरा स्टेटमेंट है और ये एंड का साइन है P and Q। तो इसका मतलब ये है कि अगर पहला ट्रू है दूसरा ट्रू है तो इसका जो आउटपुट आएगा ये ट्रुथ वैल्यू हो गया, इस कॉलम का ट्रुथ वैल्यू वो ट्रू आएगा। जबकि दोनों में से कोई एक भी फॉल्स है, है ना, तो फिर यहाँ पे फॉल्स आएगा। मतलब ट्रू फॉल्स फॉल्स है, फॉल्स ट्रू फॉल्स है, फॉल्स फॉल्स भी फॉल्स है। तो ये ट्रुथ वैल्यू हमें ध्यान रखना है इसका एंड का। ऐसे अब यहाँ पर ये जो ये है बेसिकली एक सर्किट से कनेक्ट करके बताया गया है कि अगर ये स्विचेस हैं मान लीजिए, ठीक है, तो यहाँ पर अगर ये दोनों ऑन हो जाएंगे तो हमें यहाँ पर जो भी है उसका आउटपुट यहाँ पर मिल जाएगा। आउटपुट मान लीजिए बल्ब है तो वो ऑन हो जाएगा, तो दोनों के ऑन होने पर ही होगा। सीरीज कनेक्शन की तरह यहाँ पर हम इसको याद करने के लिए मेमोरी में इस तरीके से बैठा सकते हैं। फिर आते हैं और पर, तो और का साइन होता है ये। अब इसका truth table true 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 है, ट्रू फॉल्स भी ट्रू है, फॉल्स ट्रू भी ट्रू है, फॉल्स फॉल्स यहाँ पर फॉल्स होगा। तो पहले वाले अगर हम देखेंगे, जो पहले वाला था उसमें यहाँ पर एक ही ट्रू था और थ्री फॉल्स थे, और दूसरे वाले में यहाँ पर हमें तीन जो है ट्रू दिखेंगे, थ्री ट्रू है और एक फॉल्स है। और ये कहीं ना कहीं सीरीज कनेक्शन, पैरेलल कनेक्शन की तरह हमें दिखता है कि अगर एक भी ऑन है तो यहाँ से हमें आउटपुट मिल जाएगा, ऐसा समझ लो बल्ब ऑन हो जाएगा, ठीक है, अगर बल्ब है यहाँ पर तो। तो दोनों ही अगर ऑफ पोजीशन पर है तो कोई आउटपुट नहीं मिलेगा, इसलिए फॉल्स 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 है। फिर जो तीसरा है कनेक्टिव्स, लॉजिकल कनेक्टिव्स, उसका ट्रूथ टेबल देखते हैं, वो है if then, मतलब इफ फिर स्टेटमेंट then फिर स्टेटमेंट, तो ये है जिसको हम बोलते हैं इम्प्लीकेशन। तो two the two statements connected by the connective phrase if then give a compound statement which is known as the known as if then implication. अब जैसे P and Q are two statements forming implication, if P then Q, then we denote this implication this. यानी अगर P, जैसे P को बोल दिया, सपोज इसको पढ़ना आना चाहिए, इसका क्या मीनिंग है, मान लीजिए ऐसा है P statement ये है, it is, इसी एग्जाम्पल के थ्रू हम सारी चीजें देखेंगे, it is raining, और Q statement है स्कूल is closed. तो अब P implication Q का क्या मतलब है, है ना, if then, if then implication है, if then इसका मीनिंग है if it is raining then school is closed. जैसे एंड अगर ये लगा है तो कैसे रीड करेंगे, it is raining and school is closed. और पी और क्यू है तो कैसे रीड करेंगे, इट इज रेनिंग और स्कूल इज क्लोज्ड। <coughs> तो ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है। If then का मतलब ये है, इफ फिर पहला स्टेटमेंट, then फिर सेकंड स्टेटमेंट, ये है। तो if P and Q are two statements forming the implication, तो if P यानी P, it is raining, then Q, school is closed, इस तरीके से उस बात को ऐसे डिनोट करेंगे। In the implication P implication Q, इसको ऐसे ही रीड करेंगे, P एरो Q बोलने की बजाय P implication Q. P is called antecedent और premise of the implication, Q is called consequent. ये तो बस एक नाम दे दिया, इसका एज सच कोई खास यूज नहीं है, कंक्लूजन बोलते हैं इसको। The implication, uh, P implication Q is same as each of the following. देखिए P is sufficient condition for Q, इसको ऐसा भी समझ सकते हैं, P, P क्या है, Q के लिए सफिशिएंट कंडीशन है, मतलब पहले वो कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तब हम Q की बात कर रहे हैं, तो सफिशिएंट कंडीशन फॉर Q बोल सकते हैं। इसी बात को और कैसे कैसे हम बोल सकते हैं, P is sufficient condition for Q, वो भी P implication Q को बता रहा है। P only if, ऐसा भी बता सकते हैं। 3, Q is necessary condition for P, Q जो है वो नेसेसरी कंडीशन होता है, तो P implication Q से रिलेटेड जो बात है वो यहाँ देख रहे हैं, P implies Q, यानी P है तब Q भी होगा। और fifth, Q is necessary condition for P, ये तो हमने पहले ही देख लिया। अब जैसे इसका यहाँ पर हम देखें तो इसकी जो ट्रूथ टेबल है वो हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जैसे बोल रहे हैं if P and Q are true then P implication Q is also true. इसके ट्रूथ टेबल को हम देख रहे हैं तो इसका जो ट्रूथ टेबल है, मान लीजिए ये P है, ये Q है और यहाँ पर P implication Q है, तो अगर P true है और ये ट्रू है, दोनों ट्रू है, both P and Q are true, then output of P implication Q is also true. जैसे कि बोला है, uh, the number P क्या है, The number n equal to 345 is divisible by 3, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है क्योंकि ये जो नंबर है ये 345 ये 3 से डिविजिबल है, ठीक है। और जो क्यू स्टेटमेंट है, the sum of the digits forming n is divisible by 3, तो ठीक है, अगर ये स्टेटमेंट ट्रू है, ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो ये भी सेटिस्फाई होगी, तो रिजल्ट हमें क्या मिला, ट्रू ही मिलेगा, ठीक है। इसलिए पी ट्रू ट्रू क्या हमें मिल जाता है, ट्रू मिल जाता है, ठीक है। अब P is true and Q is false, then P implication Q is false. तो यहाँ पर जो ट्रूथ टेबल है उसमें ये हमें ध्यान रखना है, P implication Q का ट्रूथ टेबल हमें ये मिलता है। तो ये ट्रू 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 है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात अब यहाँ पर यही है, पहला ट्रू दूसरा फॉल्स, तो ये फॉल्स है, ठीक। फॉल्स ट्रू ट्रू आएगा और यहाँ पर फॉल्स फॉल्स वो भी कैसा मिलेगा, ट्रू मिलेगा। तो ये इसका ट्रूथ टेबल हमें ध्यान रखना है। ऐसा इसको कंसिस्टेंट बनाने के लिए ट्रू फॉल्स यहाँ पर ये लिया है। देखिए अब जैसे यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट अभी हमने लिखा, देखा इसमें, तो एक नंबर है n 345 is divisible by 3 और ये ट्रू स्टेटमेंट हमने लिया, ठीक है। और दूसरा the sum of the digits forming n is not divisible by 3, ये फॉल्स स्टेटमेंट लिया। तो जब हम p implication q निकालेंगे कि if number, uh, 345 is divisible by 3 then sum of the digit forming n is not divisible by 3, तो ये स्टेटमेंट कैसा होगा, क्या ये ट्रू होगा, फॉल्स होगा? इसलिए यहाँ पर जो हमने ट्रूथ टेबल बनाया था, आ, इसका पी इम्प्लीकेशन का ट्रू फॉल्स क्या मिला हमें, फॉल्स मिलेगा। इसी तरीके से इसकी बाकी की और जो दो वैल्यूज हैं वो हैं। तो यहाँ पर ट्रूथ टेबल इसका ये हमें मिल जाता है, true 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 false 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 true true and false false true, ये हमें मिल जाता है। जैसे, अ, यहाँ पर <clears throat> कोई स्टेटमेंट हमने दे दिया कि, अ, फॉल्स फॉल्स ट्रू वाला अगर हमें देखना है कि if triangle is not equilateral then it is not equiangular, ठीक है, तो ये कैसा मिल जाएगा हमें, ट्रू मिल जाए, ट्रू मिल जाएगा। तो ये ट्रूथ टेबल हमें ध्यान रखना है। If and only if implication, if and only if implication में क्या हो, <coughs> एक्सक्यूज मी, उसको हम इस तरीके से <coughs> डिनोट करते हैं, ये इसका नोटेशन है। इसका मतलब है अगर पहला ट्रू है तो दूसरा भी ट्रू है, और अगर दूसरा ट्रू है तो पहला भी ट्रू है। ट्रू बोलने की बजाय कि अगर ये कंडीशन एग्जिस्ट हो रही है और उसके बाद में ये, ये भी हो रही है, इसके एग्जिस्ट होने पर ये भी होगा, यानी बाय कंडीशनल है, दोनों तरीके से सही होना चाहिए, फॉरवर्ड और रिवर्स डायरेक्शन दोनों में। If P and Q are two statements, then the compound statement, uh, P implication Q and Q implication P is called if and only if implication and is denoted by this sign. Uh, P and only P if and only if Q means that both P and Q are true or else they both are false. ये इसका मीनिंग होता है। तो अब इसका जैसे ये a triangle is equilateral, a triangle is equiangular, तो अगर ये सही है तो और तो और ये दोनों सही है तो आ, इसका कन्वर्स भी ट्रू होगा। A triangle is equilateral if triangle is in, आ, इसको ऐसे पढ़ें, P implication Q पढ़ना है अगर मुझे, तो वो कैसे पढ़ा जाएगा, if and only if है, ठीक है। Triangle is equilateral if and only if it is equiangular, converse is also true. If triangle is, है ना, triangle is equiangular if and only if triangle is equilateral, इस तरीके से। अब इसका जो ट्रूथ टेबल है वो हमें चारों के ट्रूथ टेबल का ही रोल है। तो P implication Q में double implication true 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 है, ट्रू फॉल्स फॉल्स है, फॉल्स ट्रू फॉल्स है और फॉल्स फॉल्स ट्रू है, ठीक है। जैसे अगर हम बोलें एक स्टेटमेंट ले लें, triangle is equilateral, if triangle is equilateral then if and only if it is not equiangular, तो ये तो फॉल्स हो गया ना, पहला स्टेटमेंट ट्रू दूसरा फॉल्स, तो डबल इम्प्लीकेशन इसका क्या हो गया, फॉल्स हो गया। तो ये है यहाँ पर। तो ये चार ट्रूथ टेबल जो है ये हमने देखा। सबसे पहले ये जो चार ट्रूथ टेबल है ये हमें पता होना चाहिए, उसके बाद ही क्वेश्चन को करना है। तो जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये बात का ध्यान रखना है आपको कि ट्रूथ टेबल पहले आपको अच्छे से पता हो, होनी चाहिए, उसके बाद ही देखना है। तो पहला हमने एंड का देखा, पी एंड क्यू, इसमें ट्रू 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 है, ट्रू फॉल्स फॉल्स है, फॉल्स फॉल्स ट्रू फॉल्स है और फॉल्स फॉल्स ये भी फॉल्स ही था, ठीक है। दूसरा हमने देखा था एंड ये तो ये एंड है, फिर हमने देखा था और, और वाले में हमें ये ध्यान रखना है, और वाला क्या था, ये पी और क्यू, तो इसमें ट्रू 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 है, true false true false true true false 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 है। और तीसरा, तीसरा इम्प्लीकेशन, ये थोड़ा केयरफुली हमें ध्यान रखना है, ट्रू ट्रू तो ट्रू है, फॉल्स ट्रू फॉल्स फॉल्स है, एक ही बार इसमें फॉल्स आता है, बाकी सब ट्रू है। अब फॉल्स ट्रू वो ट्रू है और फॉल्स फॉल्स भी ट्रू है, ठीक है, एक ही बार फॉल्स है। और ये चौथा यहाँ पर था, ये हमें चारों पहले याद होनी चाहिए, फिर हम क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट है टॉटोलॉजी। टॉटोलॉजी का मीनिंग क्या है कि जब हम ट्रूथ टेबल बनाते हैं तो उसका जो लास्ट कॉलम है वो उस पूरे स्टेटमेंट को कंक्लूड करता है बेसिकली। अगर उस लास्ट कॉलम में हर जगह टी दिख रहा है हमें, ट्रूथ वैल्यू, ट्रूथ वैल्यू उसकी टी है, ट्रूथ वैल्यू कुछ भी हो सकता है, टी हो सकता है ट्रूथ वैल्यू और एफ भी हो सकता है, लेकिन अगर ट्रूथ वैल्यू उसका टी है सारे, अ, पूरे कॉलम में, तो फिर उसको हम बोलते हैं tautology. A statement pattern is called a tautology if it is always true, whatever may be the truth values of constitute statements. A tautology contains only T in the last column of the truth table, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया था। सिमिलरली कॉन्ट्राडिक्शन, कॉन्ट्राडिक्शन और फैलेसी एक ही बात है। इसमें जो ट्रूथ टेबल होगा उसके लास्ट कॉलम पे हमेशा हमें फॉल्स नजर आएगा, ठीक है। टॉटोलॉजी को स्मॉल टी से और कॉन्ट्राडिक्शन को स्मॉल सी से डिनोट करते हैं हम। A statement pattern is called a contradiction if it is always false, whatever may be the truth values of its constitute statements. In the last column, in the last column of truth table of contradiction, there is always F. F. <clears throat> The negation of a tautology is contradiction and vice versa. मतलब यह है कि किसी भी, अ-, अगर हमें इसका नेगेशन फाइंड करना, negation of T is C and negation of C is T, ठीक है, तो ये है।
To evaluate tautology or contradiction, we adopt the concept of truth table that includes every possible है ना वैल्यूएशन। जैसे देखिए यहाँ पर मान लीजिए ये एक एग्जाम्पल है, P हमें दे रखा है true true false false, Q है ये। अब P implication Q क्या आएगा? P implication का टेबल हमें मालूम है, ट्रू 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 होता है, true false false, false true true, false false true, एक ही बार फॉल्स होता है यहाँ पर, ठीक है। Q implication P निकाला हमने, Q implication P, देखिए अब आप ऐसा देखिए, ट्रू ट्रू तो ट्रू होगा, फॉल्स ट्रू ट्रू होगा, ट्रू फॉल्स फॉल्स होगा, ठीक है P implication में, और फॉल्स फॉल्स ये तो ट्रू ही होगा। अब इसका और ले लिया, और तो इन दोनों को और लिया तो T, T और T, T आएगा, फॉल्स और T, T आएगा, T और फॉल्स T आएगा, T and T, T आएगा। तो इसका मतलब अगर आपको ये पूछा जाए कि P implication Q और Q implication P, जो हमें ये जो हमें मिल रहा है ये बेसिकली कॉन्ट्रडिक्शन है या टॉटोलॉजी को रिप्रेजेंट करता है, तो this thing denotes tautology. क्यों? क्योंकि इसके लास्ट कॉलम में इसको हमने बनाया और इसके सारे कॉलम में, इसके कॉलम में हर जगह टी है, it means ये क्या है, टॉटोलॉजी है। और इसी का नेगेशन, ऑब्वियसली इसका नेगेशन पूछा होता तो पहले हम ये निकालते फिर नेगेशन लेते, नेगेशन लेते तो टी को क्या लिखना है, सी, यानी कि फॉल्स, ट्रू का नेगेशन क्या है, फॉल्स, तो ये आ जाता और ये कॉन्ट्रडिक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। तो इस तरीके से अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसका ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है और उसके बेसिस पर फिर हम क्वेश्चंस को कर लेंगे, जिसमें सबसे पहले P और P। अच्छा, इनके जो रिजल्ट्स हैं वो बिल्कुल सेट्स की तरह होते हैं। जैसे आ, हम बोल सकते हैं A union A, वो A ही होगा, सिमिलरली P और P, P होगा, ठीक है। यहां पर ये जो है ये इक्विवेलेंट स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है। This thing is, ये ऐसा है, ये इक्विवेलेंट स्टेटमेंट्स है। तो P and P वो भी कैसा होगा, P होगा, Then this thing is equal to P और Q और R। तो जैसे सेट थियरी होता है वो सारे रूल्स इसमें भी एप्लीकेबल होंगे, मतलब ये आ, बोल सकते हैं एसोसिएटिव है, तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं P और Q और R, ऐसे भी लिख सकते हैं इसको। सिमिलरली और आगे के देखते हैं हम, तो इसमें भी हम लिख सकते हैं P and Q, ये वही सेम प्रॉपर्टी, ठीक है। तो P and Q and R है तो हम उसको इस तरीके से लिख सकते हैं, ये है। और रिजल्ट देखें, कम्यूटेटिव लॉ, तो P and Q जो P और Q है वो Q और P के इक्वल होगा, जैसे कि सेट थ्योरी में भी हमने इसमें देखा हुआ है, ठीक है। सेट थ्योरी में भी इस तरीके के पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हुए हैं। तो इसी तरीके से अगर P and Q है तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, Q and P, ये आ जाएगा। ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में आ जाएगा। यहाँ पर हमें दे रखा P और Q, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ P और Q and R है तो हम उसको लिख सकते हैं P और Q and P और R। तो ये इस तरीके से मतलब जितने भी रिजल्ट्स हैं वो हम सेट थ्योरी के थ्रू, जो भी सेट थ्योरी में थे सेम उसी टाइप के रिजल्ट यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेंगे। और भी रिजल्ट देखते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में, एक और हम देख रहे हैं, <coughs> जैसे यहाँ पर देख रहे हैं आप P and Q और R, तो हम इसको कैसा लिख सकते हैं, P and Q और P and R, बिल्कुल सेट थ्योरी के जैसा ही ये सारे रिजल्ट्स हैं। इनको नाम से याद रखना जरूरी नहीं है, आइडेंटिटी लॉज और डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज, बस हमें पता होना चाहिए। तो अब जैसे P and T जब हम निकालेंगे तो वो हमें स्टेटमेंट P के इक्वल मिलेगा, ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये यहाँ पर <clears throat> स्टेटमेंट P के इक्वल कैसे है अगर इसको समझना है तो मान लीजिए P का ट्रुथ वैल्यू T है तो T and T T मिलेगा, और T P का ट्रुथ वैल्यू है तो P के ही बराबर आया यहाँ पर। और अगर मान लीजिए P कॉन्ट्रडिक्शन था, C था फॉल्स, तो फॉल्स एंड फॉल्स फॉल्स ही आएगा।
इसी तरीके से यहाँ पर P और फॉल्स भी P के ही इक्वल आएगा, लॉजिक सेम है जो अभी अभी आपको बताया। तो ऐसे और के लिए हम देखेंगे P और T, हमें T मिलेगा क्योंकि T का किसी के साथ में भी और लेते हैं, ट्रुथ टेबल हमने देखा है तो T आता है, चाहे T and T हो या T सॉरी T और T हो या T और फॉल्स हो। एंड में अगर फॉल्स अगर आ जाता है तो फॉल्स में तो हमें मालूम ही है, जो हमने ट्रुथ टेबल देखा है एंड का, तो अगर एक एलिमेंट F है और एंड ले रहे हैं तो उसका रिजल्ट F ही आता है हमेशा। Then complement laws, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो P और नेगेशन P ये हमें T मिलेगा। सब सारे रिजल्ट्स को चेक करने का जो तरीका है उनकी ट्रुथ वैल्यूज लेकर के हम देख सकते हैं, एक बार T के लिए और एक बार F के लिए। P and negation P जब हम लेंगे, ठीक है, तो क्या मिलेगा वो नेगेशन ऑफ T। अच्छा, P and negation P, तो P जैसे यहाँ पर इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, जैसे P है और ये नेगेशन P है, तो P अगर यहाँ पर ट्रू है तो नेगेशन P क्या होगा, फॉल्स होगा। तो इसका जो एंड लेंगे हम P and negation P, वो हमें फॉल्स मिलेगा, फॉल्स, ठीक है। जैसे अब यहाँ पर मान लीजिए हमने यहाँ पे फॉल्स लिया होता तो इसका नेगेशन ट्रू आता, तो ट्रू और ये ये हमें क्या मिलेगा, फॉल्स मिलेगा। ऐसे ही बाकी के जो लॉज हैं वो हम यहाँ पर लिख सकते हैं। नेगेशन ऑफ टी हमें क्या मिलेगा, फॉल्स मिलेगा, ठीक है, और नेगेशन ऑफ फॉल्स हमें टी मिलेगा। एब्जॉर्प्शन लॉ, ये बेसिकली यहाँ पर ये जो है ये P के इक्वल आएगा, ठीक है, P और P and Q। अब इसको चेक करने के लिए आप ट्रुथ टेबल बना सकते हो, उससे आप देख सकते हो। जैसे आपको चेक करना है इसको, तो ये हो गया P, ये हो गया Q, यहाँ हो गया P and Q, and अब इसका रिजल्ट देख लेंगे हम। तो true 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 false false true false false, इस तरीके से। तो जो <clears throat> लास्ट कॉलम ये हम बनाएंगे P और P and Q, तो ट्रू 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 है, ट्रू फॉल्स एंड निकाल रहे हैं अपन, ठीक है, तो ये आएगा फॉल्स, ये आएगा फॉल्स, ये भी आएगा फॉल्स। अब और ले रहे हैं तो ये आएगा ट्रू, किसके साथ में, P के साथ में ले रहे हैं, तो ये आएगा ट्रू, ये आएगा फॉल्स और ये आएगा फॉल्स, ठीक है। तो आप देखिए ये स्टेटमेंट P के इक्वल आया, ट्रू ट्रू पर ट्रू आया, यहाँ पर ट्रू था तो भी ट्रू आया, यहाँ और यहाँ फॉल्स था तो ये फॉल्स आया। It means statement P के इक्विवेलेंट हुआ ये।
सिमिलरली P and Q और P और Q हमें फाइंड करना है, ये भी उसी तरीके से है, इसको भी आप देख सकते हैं। P यहाँ पर Q, then P और Q, फिर यहाँ P and P और Q, ये आ गया। तो true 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 false false true false false, ये हमें दे रखा है। तो ये क्या मिल जाएगा, P, ये तो ट्रू आएगा, फिर ट्रू आएगा, ट्रू आएगा और ये फॉल्स आएगा। अब इसका इसके साथ एंड जब हम लेंगे P और Q का, तो यहाँ ट्रू मिलेगा, ठीक है, इसका भी ट्रू मिलेगा, यहाँ पर भी ट्रू मिलेगा और इसका हमें क्या मिलेगा, फॉल्स। एंड ले रहे हैं ना अपन, यहाँ पर P और Q का एंड ले रहे हैं, तो ट्रू ट्रू ट्रू, फिर ट्रू ट्रू ट्रू, यहाँ फॉल्स ट्रू तो फॉल्स मिलेगा, ठीक है, और फॉल्स फॉल्स भी फॉल्स मिलेगा। तो आप देखिए फिर से ट्रू के लिए ट्रू, ट्रू के लिए फिर ट्रू, ये दोनों फॉल्स के लिए फॉल्स हमें मिल गया। तो ये अगेन स्टेटमेंट सही है। डी मॉर्गन्स लॉ सबसे इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर डी मॉर्गन्स लॉ पता होना बहुत जरूरी है। डी मॉर्गन्स लॉ ये है, negation of negation of P और Q जब हम फाइंड कर रहे हैं, इक्वल के प्लेस पर ये साइन भी हम बनाएंगे इक्विवेलेंट का। तो ये जो नेगेशन है इस ब्रैकेट में जब जाएगा तो क्या होगा, ये दोनों को तो नेगेशन कर ही देगा, लेकिन ये जो और है ये एंड में कन्वर्ट हो जाएगा, P negation P and negation Q में ये कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही जो दूसरा वाला पार्ट है इसका, वो भी जो दूसरा वाला पार्ट है negation of P and Q, तो ये इसके नेगेशन इसमें तो जाएगा ही, लेकिन ये एंड को और कर देगा। तो ये दो डी मॉर्गन्स लॉ बिल्कुल सेट थ्योरी में जैसे होते हैं उसी तरीके से है यहाँ पर डी मॉर्गन्स लॉ। फिर नेक्स्ट है, नेक्स्ट है ये statement, negation of negation P is P. Obviously कोई भी हमने स्टेटमेंट लिया, उसका नेगेशन किया और वापस से उसका नेगेशन कर दिया, तो हमें सेम जो ओरिजिनल स्टेटमेंट है वही यहाँ पर मिलेगा। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमें देखने हैं, जिसमें ये जो पॉइंट है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। P implication Q is same as negation P और Q, इसके बेसिस पे कई क्वेश्चंस होंगे, इसको चेक करते हैं कैसे ये इसके इक्विवेलेंट हैं। तो यहाँ पर P हो गया, ये Q हो गया, फिर ये negation P, then P implication Q और नेगेशन पी और क्यू। तो देखिए ये जो अब देख रहे हैं हम, इसी के थ्रू बहुत सारे क्वेश्चंस, ये सारे क्वेश्चंस को भी किया जा सकता है। पहले तो इनकी truth values T T, T F, F T and F F. Negation लेंगे तो F F T T, negation of P तो टी का एफ, ये एफ, या टी टी आ गया। अब पी इम्प्लीकेशन क्यू क्या होता है? ट्रू ट्रू तो ट्रू होता है, ट्रू फॉल्स फॉल्स होता है, फॉल्स ट्रू ट्रू होता है, फॉल्स फॉल्स ट्रू होता है, ये हमें पहले से मालूम है। अब नेगेशन पी और क्यू इनका और लेंगे हम तो ट्रू और फॉल्स क्या होता है? ट्रू, फॉल्स और फॉल्स, फॉल्स और फॉल्स फॉल्स ही होता है, ट्रू ट्रू और ट्रू ट्रू एंड फॉल्स और ट्रू ट्रू। अब आप देखिए कि ये जो ये कॉलम और ये कॉलम हमें सेम मिल रहा है, सेम मिल रहा है, therefore P implication Q is same as negation P और क्यू। <clears throat> और जो सेकंड पॉइंट है नेगेशन ऑफ दिस थिंग, ठीक है। अब ये negation of P implication Q, और जब हमें negation of P implication Q find करना है तो वो हम कैसे फाइंड कर सकते हैं? तो अब आप देखिए P negation of P implication Q find करना है सपोज, तो अभी जो हमने ये, ये वाला स्टेटमेंट देखा है उससे हम इसको क्या लिख सकते हैं? नेगेशन पी और क्यू, जैसा कि यहाँ पर लिखा। अब डी मॉर्गन्स लॉ जब इसमें लगाएँगे तो ये कैसा हो जाएगा? Negation of negation P, P और नेगेशन ऑफ दिस, ये क्या हो जाएगा? एंड में कन्वर्ट हो जाएगा नेगेशन ऑफ क्यू। तो ये स्टेट यहाँ से हमें मिल जाएगा। पहला पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है और उसके बेसिस पर फिर ये हमने negation of P implication Q find कर लिया। एक और जो पॉइंट है वो ये है कि बाई कंडीशनल जो है उसको हम लिख सकते हैं पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू या biconditional Q is equal to और equivalent to P implication Q and Q implication P. तो इसको भी आप क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो। जैसे ये पी है, क्यू, पी इम्प्लीकेशन क्यू, ठीक है, और double implication P implication Q वो भी लिखते हैं, क्यू इम्प्लीकेशन पी, और फिर ये P implication Q and Q implication P.
True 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 false false true false false, ठीक है। तो ट्रू ट्रू क्या होता है बाय कंडीशनल में, ये ट्रू होता है, ठीक है, और ये दोनों फॉल्स होते हैं और ये फिर से ट्रू होता है। कंडीशनल में ये पहले से मालूम है हमें, ठीक है ना। ट्रू फॉल्स ट्रू होता है, ट्रू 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 होता है, ट्रू फॉल्स फॉल्स, then फिर ट्रू, और ये भी ट्रू होता है। अब क्यू इम्प्लीकेशन पी का मतलब ट्रू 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 है, फॉल्स ट्रू ट्रू है, लेकिन ट्रू फॉल्स फॉल्स है, फॉल्स फॉल्स ट्रू। अब इनका एंड निकालते हैं, एंड इन दोनों का एंड, तो ये आएगा टी, यहाँ आएगा एफ, यहाँ आएगा एफ और यहाँ आएगा टी। अब आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो कॉलम है, कॉलम थर्ड कॉलम देखें और लास्ट कॉलम, ये सेम आ रहा है, इसीलिए ये पॉइंट यहाँ से हमें मिल जाता है। अब अगर इसका नेगेशन फाइंड करना है तो हम नेगेशन कैसे फाइंड कर सकते हैं, तो P negation of P biconditional या this thing, तो पहले तो आप P by conditional Q को अभी अभी जो हमने लिखा था उससे क्या लिख सकते हैं, P, ये रहा point, P implication Q and Q implication P, ये लिख सकते हैं। अब फर्स्ट पॉइंट से हम इसको क्या लिख सकते हैं, नेगेशन P और Q and negation Q और P। अब इस माइनस को इन दोनों में ले गए तो क्या आएगा, नेगेशन ऑफ नेगेशन P और Q, और ये हो जाएगा एंड का और, और नेगेशन ऑफ नेगेशन Q और P। अब इसको भी इसके अंदर ले जाएंगे नेगेशन साइन को, तो हमें मिल जाएगा P और का हो गया एंड और ये हो गया Q, और इसके अंदर ले गए तो ये हो गया Q and negation P। तो आप देखिए ये पॉइंट हमें मिल गया। तो बेसिकली ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इसी से हम ये सब फाइंड कर सकते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट और थर्ड पॉइंट ये इंपॉर्टेंट है, ये तो फिर क्वेश्चन की तरह हम ट्रीट कर सकते हैं। फर्स्ट और थर्ड इंपॉर्टेंट है, ये तो इनका नेगेशन फाइंड किया है उसी के बेसिस पर। डी मॉर्गन्स लॉ, वो जो दो लॉज हैं कौन से, negation of P and Q is equal to negation of P और negation of Q, first result. Second, negation of P और Q Negation P and negation Q. तो ये जो है, ये रिजल्ट दो और ये दो, इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस 90 परसेंट ज़्यादा 90 परसेंट से ज़्यादा प्रॉब्लम्स में इनका हम यूज़ करेंगे।